जिला कांकेर ब्लॉक narharpur से पंद्रह किलोमीटर दूरी पर ग्राम Hatkacharama के तीन सौ किसान कम बारिश या समय पर बारिश नहीं होने के कारण फसल नष्ट या रोपा नहीं लग पाया। आपके कितना एकड़ जमीन है?
लगभग छः एकड़ ज़मीन है। परिया तो वैसे अभी तो रोपा के लिए छोड़े थे, पूरा ही छूट गया है, कम से कम नहीं तो दो एकड़ ऐसी रोपा के लिए छोड़े थे, तो उसमें जगह लगाए भी नहीं धान। बाकी पर ऐसी बुआई किए थे उसका भी तो कोई ठिकाना नहीं है, धान तो होगा ही नहीं,
इसी तरह narharpur ब्लॉक के पैंसठ पंचायत का एक सौ पचास गांव के किसानों का फसल नष्ट हुआ और प्रभावित हुए हैं।
उपज ही नहीं होगा तो दिक्कत तो होगा, स्वाभाविक बात है कि क्या खाएंगे, खाने के लिए तो अनाज ही नहीं है, धान जरूरी है चावल बनाने के लिए, तो दिक्कत जरूरी है। थोड़ा बहुत होगा तो उसको बीज के लिए रखें, खाने के लिए तो कुछ भी नहीं बचेगा।
क्या आप शासन से या किसी किसान से कर्ज लिए हो?
हाँ, बैंक से लिए हैं ना कर्ज, सोसाइटी लैम्स से, सहकारी समिति जो है हलवा, वहाँ से कर्ज उठाते हैं।
कलेक्टर के नाम से तेरह चौदह हजार किसान रैली प्रदर्शन कर और जनदर्शन में विज्ञापन सौंपा गया, लेकिन अभी तक कोई ध्यान नहीं देने के कारण वहां के किसानों कई परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आप लोगों को सूखाग्रस्त करवाने के जरूरी है?
हाँ, सूखाग्रस्त घोषित करवाना एकदम जरूरी है, क्योंकि सूखाग्रस्त घोषित होगा तो रोजगार गारंटी या कुछ के माध्यम से काम मिलेगा, नहीं तो तो पूरा पलायन के हो जाएगा, गांव में कोई आदमी नहीं बचेगा, क्या खाएगा गांव में रहकर।
खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत बात की गई है कि कोई भी इंसान भूखा नहीं रहना चाहिए, लेकिन ग्राम Hatkacharama और narharpur ब्लॉक के लोगों ने भूख से मरने या आत्महत्या करने का संभावना है। कांकेर जिला के बाकी ब्लॉक में सूखाग्रस्त करवाया गया है, लेकिन narharpur ब्लॉक में अभी तक सूखाग्रस्त नहीं करवाया गया है। सरकार सूखाग्रस्त करे। मेरे इस वीडियो को देखने वाले दर्शकों से अनुरोध है कि ग्राम Hatkacharama और narharpur ब्लॉक के सभी गांव में सूखाग्रस्त करवाने के लिए जिला कलेक्टर श्रीमती सम्मी अबाड़ी जी को zero seven eight six eight two four one two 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 इस नंबर पे कॉल करके दबाव बनाइए। मैं Deena Ganwir, ग्राम Hatkacharama, ब्लॉक narharpur, जिला कांकेर, chhattisgarh, IndiaUnheard के लिए।